नेपाल जैसे छोटी टीम से बुरी तरह हार करके पाकिस्तान हुआ एशिया कप 2023 से बाहर। पाकिस्तान के खिलाड़ी लाइव मैच के दौरान दोस्तों मैदान पर फुट फुट करके रोने लगे। दोस्तों अगर आप भी देखना चाहते हैं कि नेपाल ने पाकिस्तान को कैसे बाहर किया एशिया कप से, तो इस वीडियो को एक लाइक और शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों एशिया कप 2023 का पहला मुकाबला पाकिस्तान नेपाल टीम के बीच खेला गया मुल्तान क्रिकेट स्टेडियम। नेपाल के कप्तान रोहित ओडल ने सबसे ज्यादा रन बनाए, सत्तासी रन और विस्फोटक पारी खेली एशिया कप 2023 का। और आसिफ शेख ने 50 रन लगाए, गुलशन झा ने 20 रन बनाए और पाकिस्तान की ओर से शाहीन अफरीदी ने दो विकेट चटकाए, शादाब खान ने दो विकेट चटकाए। नेपाल की टीम ने 215 रन का पहाड़ जैसा स्कोर बना दिया इतनी बड़ी टीम के सामने और आठ विकेट गंवाए। 215 रनों का लक्ष्य का पीछा करने उतरी पाकिस्तान की टीम एक सौ उनहत्तर रन के स्कोर पर ऑल आउट हो गई। 215 रनों के स्कोर का पीछा नहीं कर पाई, जिसमें कैप्टन बाबर आजम ने सबसे ज्यादा सड़सठ रन की पारी खेली और अहमद ने भी 27 रन बनाए, जबकि ऑलराउंडर शादाब खान 28 रन की पारी खेली। दोस्तों भारतीय टीम के मुकाबले से ठीक पहले नेपाल जैसी छोटी टीम से पाकिस्तान की हार अब लगभग एशिया कप 2023 से बाहर हो चुकी है। मगर दोस्तों यह एक प्रैक्टिस मुकाबला था आपके पाकिस्तान और नेपाल के बीच।